नमस्कार दोस्तों, मैं pushpendra singh. आज की न्यूज एंड अपडेट में आपका स्वागत है। आज की न्यूज एंड अपडेट के अंदर यहाँ पर बात करेंगे bitcoin की और साथ के साथ यहाँ पर जो CRYPTO के अंदर जो भी न्यूज है उन सब की। तो सीधे यहाँ पर चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर डिस्क्लेमर के साथ में। Cryptocurrency subject to market risk, इसके अंदर प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, हमेशा खुद की रिसर्च जरूर करें। सीधे यहाँ पर पहली न्यूज के ऊपर, first mover Asia, Thailand, Malaysia, Singapore, ये सब एशियन कंट्री हैं। यहाँ पर क्या है कि थाईलैंड ने ऑलरेडी यहाँ पर CRYPTO के ऊपर टैक्सेस हटा दिए थे और साथ ही साथ यहाँ पर Thailand has already proven why taking crypto for luxury item is not working. तो यहाँ पर इनका कहना है कि जो bitcoin का प्राइस है वो बड़ा अनसर्टेन है, क्योंकि 4500 डॉलर का अभी डंप लगा है। ऐसे में यहाँ पर जो जूसी कंपनी है, Juicy will begin accepting crypto payment at 5 store as a part of wider commitment, but the success of its initiative is uncertain. तो यहाँ पर पता चले कि आज इन्होंने पेमेंट लिया, कल को उसकी वैल्यू वहाँ पर 5% डाउन हो गई। तो ऐसे में क्या है कि बड़ी अनसर्टेन मार्केट है, इसके अंदर क्या है कि बड़ी डिस्क, रिस्क रहने वाली है। Technician take BTC is danger of breaking below a short term up trend. तो बट अगर ये होल्ड करके रखेंगे तो कहीं ना कहीं इनका यहाँ पर बेनिफिट होगा, लेकिन अभी जो इनका मानना है वो ये है कि यहाँ पर बीटीसी का जो प्राइस है वो काफ़ी यहाँ पर अनसर्टेन रहने वाला है और ऐसे में जो पेमेंट की तरह इसको यूज करना बड़ा डिफिकल्ट होने वाला है। नेक्स्ट अपडेट के ऊपर चलते बिना किसी देरी के, inflation will create a political vacuum, can bitcoin fill it. तो जो bitcoin है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर इन्फ्लेशन के अंदर हेल्प कर सकता है, क्योंकि bitcoin की जो सप्लाई है काफ़ी लिमिटेड है, डिमांड ज़्यादा हाई होगी, नए bitcoin आएंगे नहीं मार्केट के अंदर, तो एज ए इन्फ्लेशन हेज की तरह यहाँ पर bitcoin काम कर सकता है। और यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट की तरफ चलते हैं, सेक अप्रूव। तो जो सेक है उसने यहाँ पर क्या कि जो bitcoin का फ्यूचर ईटीएफ है उसको फाइनली अप्रूव कर दिया है। काफ़ी टाइम से ये पेंडिंग था और अब अप्रूव होने के बाद में भी यहाँ पर, लेकिन इतनी सारी पॉजिटिव न्यूज़ के बाद में भी यहाँ पर कुछ भी bitcoin के अंदर पॉजिटिव यहाँ पर चीज़ें नहीं दिखाई दे रही हैं। SEC just approve second bitcoin future ETF filed under the 33 act. तो यहाँ पर जो मार्केट है वो अभी भी यहाँ पर बेरिश मोड के अंदर है, लेकिन ट्रोन होल्डर के लिए यहाँ पर एक अच्छी खबर है। Tron DAO launch USDD jointly with blockchain leaders. तो ट्रोन पूरी मार्केट के अंदर देखोगे इस टाइम ट्रोन ने, ट्रोन के जस्टिन सन के जितने भी कॉइन है, चाहे सन हो, चाहे जेएसटी हो, चाहे ट्रोन हो, टीआरएक्स, उन सब के अंदर एक अच्छा खासा पंप देखने को मिल रहा है because of this news. ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। और इसके बाद में यहाँ पर अनाउंसमेंट हुआ, अनाउंसमेंट के बाद में मार्केट एक बार गिरी, लेकिन उसके बाद में भी यहाँ पर जो ट्रोन डाओ है उसकी वजह से यहाँ पर जो ट्रोन के कॉइन है, यानी कि जो जस्टिन के कॉइन है, उन सब के अंदर एक अच्छा खासा यहाँ पर पंप देखने को मिल रहा है। लास्ट न्यूज के ऊपर चलते हैं, 90% ऑफ तो यहाँ पर क्या है, जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो क्या है कि 90% ऐसी बैंक हैं जो यहाँ पर सीबीडीसी को एक्सप्लोर कर रही हैं। इंडिया के अंदर ऑलरेडी एक्सप्लोर हो चुका है और एप्लीकेबल हो चुका है, यहाँ पर वो इम्प्लीमेंटेशन हो चुकी है। बट अभी वर्ल्ड वाइड हम बात करें पूरी CRYPTO कम्युनिटी की, पूरी CRYPTO वर्ल्ड की, तो वहाँ पर 90% ऐसी बैंक हैं जिनको पता है कि भैया ब्लॉकचेन ही एक ऐसा मीडियम है जिसको इग्नोर नहीं किया जा सकता, जिससे क्या है कि हम लो कॉस्ट के अंदर फास्ट ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि वर्ल्ड वाइड सीबीडीसी ब्लॉकचेन को एक्सप्लोर कर रही हैं और आने वाले टाइम के इस टेक्नोलॉजी का यहाँ पर ये यूज करेंगी। तो ये थी यहाँ पर ओवरऑल CRYPTO की अपडेट। उम्मीद करता हूँ अपडेट पसंद आई होंगी। अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया अभी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना और साथ के साथ यहाँ पर वीडियो को लाइक करना भाई मत भूलना, क्योंकि आपका लाइक मोटिवेट करता है ऐसे बियर मार्केट में भी वीडियो बनाने के लिए। क्योंकि चाहे मार्केट के अंदर पंप हो, मार्केट की कंडीशन कैसी भी हो, चाहे मार्केट बिल्कुल गिर रही हो, लेकिन हमारी वीडियो चैनल के ऊपर आती ही आती है। और हम यहाँ पर वो नहीं करने वाले कि मार्केट डंप छः महीने के लिए गायब और जैसे बोला ही मार्केट आई, देखो मैंने बताया था, देखो वो सब चीज़ें नहीं करने वाले। हर बियर मार्केट में दुख में भी साथ हैं, सुख में भी साथ हैं। आप भी हमारे साथ दीजिए, जल्दी से लाइक कर दीजिए।